हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari channel पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों objective general English SP Bakshi का नया नया चैप्टर्स। दोस्तों तीन चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं। बहुत ही एवरी डे डेली आप देख रहे हैं दोस्तों कि एक यूनिट मॉर्निंग, मतलब मॉर्निंग में और इवनिंग में दो क्लासेस मेरी हो रही हैं और डेफिनेटली आप लोग एंजॉय कर रहे हैं दोस्तों। मजा आ जाएगा आप लोगों को ये बात जानकर कि इतनी प्यारी बुक है ना दोस्तों। कोई कंपटीशन के एग्जाम दे रहे हो आप, मतलब आप Banking की तैयारी कर रहे हैं, SSC का कर रहे हैं, आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर इंग्लिश आएगी दोस्तों तो ये बेस्ट बुक है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए। हालांकि थ्योरी बहुत ज्यादा नहीं है, बट स्टिल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस अगर आपको चाहिए तो one of the best books जो मार्केट में अवेलेबल है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए। पहली बार अगर आप हमारे चैनल पे आए तो दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मेरे फोन नंबर मैंने आपके साथ शेयर किए हैं दोस्तों, इस नंबर पे any time any day doubt पूछिए। बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं हमारे पास में और हम बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर देते हैं। यहां नीचे कमेंट बॉक्स भी है दोस्तों, कमेंट बॉक्स पे भी अगर आप प्रश्न पूछेंगे तो डेफिनेटली आपको आंसर मिलेगा। जो रेगुलर अपडेट हम लोग यहाँ पे हैं वो देते रहते हैं दोस्तों। Telegram पे भी अवेलेबल हैं, Telegram पे हमारे चैनल का नाम यही है, सेम Digital Tyari, तो बिल्कुल बने रहिए, स्टे ट्यून्ड। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको यहां पे थ्योरी पार्ट पे। दोस्तों चैप्टर नंबर फोर्थ चल रहा है और चैप्टर नंबर फोर्थ में भी हमने टाइप ऑफ सेंटेंसेस देखे। फर्स्ट एक्सरसाइज कंप्लीट कर ली जहां नाउन क्लॉज की बात थी। सेकेंड एक्सरसाइज हम करेंगे अगले वीडियो में। उससे पहले दोस्तों यहां थ्योरी की बात कर लें, ये समझ आएगा तो अगली एक्सरसाइज भी समझ आएगी। मैं सीधे लिए चलता हूं आपको समझाने के लिए कि किसे कहते हैं हम adjective clause. दोस्तों adjective clause यूं समझे हम, While writing an adjective clause, a sentence is required to observe the following rules. Hindi में यह कह रहा है कि बॉस अगर आपको adjective clause लिखना है उस दौरान एक विद्यार्थी को यह चाहिए कि वो निम्न रूल्स को फॉलो करे। तो हमें कुछ नियम को फॉलो करना है, नियम का पालन करना है। एक एक करके समझते हैं दोस्तों और बड़े प्यार से बड़े ध्यान से समझेंगे। बहुत ही क्रिस्प, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड थ्योरी दे रखी है, बहुत डिटेल्ड थ्योरी नहीं है। इसीलिए मैं कहता हूं कि सीधा टू द पॉइंट अगर आपको पढ़ना है boss this is the best book. लगातार पढ़ते रहिए दोस्तों, लगातार। Adjective clause should be placed after antecedent. सबसे पहला तो ये वर्ड एंटेसिडेंट अभी कुछ टाइम पहले वाले वीडियोस में आया था कि दोस्तों एंटेसिडेंट पहले वाला, एंटे हमेशा पहले के लिए आता है, तो वो कह रहे हैं एंटेसिडेंट के बाद में, आफ्टर एंटेसिडेंट के बाद में रखेंगे, यानी नाउन या प्रोनाउन के बाद में करेंगे। Qualified by the adjective clause, ध्यान से देखिएगा, adjective clause को उस एंटेसिडेंट के बाद रखेंगे जिसके लिए वो क्वालिफाई कर रहा है, जिसके बारे में बात की जा रही है। अभी और बेहतर देखते हैं। Those is used for they, they की जगह अपन क्या लेंगे, दोज लेंगे।
and them, they और देम के लिए एज एन एंटेसिडेंट। अगर देम या दे एंटेसिडेंट है तो उसके लिए दोज का प्रयोग होगा। The verb of the adjective clause should be singular plural in accordance with the antecedent. बहुत क्लियरली उसने बता दिया है। आपकी जो वर्ब होगी ना वो दोस्तों सिंगुलर होगी या प्लूरल होगी, यह इस बात पे निर्भर करेगा कि आपका एंटेसिडेंट क्या है। एंटेसिडेंट क्या है उसके अकॉर्डिंग डिसाइड करेंगे हम लोग। अब क्या-क्या कनेक्टर्स का प्रयोग करना है, तो कनेक्टर्स जो है ना दोस्तों ये रिलेटिव प्रोनाउन है। रिलेटिव प्रोनाउन, प्रोनाउन जब पढ़ेंगे तब मैं पढ़ाऊंगा, मेरा फेवरेट सब्जेक्ट्स भी है रिलेटिव प्रोनाउन। दोस्तों रिलेटिव प्रोनाउन का प्रयोग करने के लिए एक नियम अपने दिमाग में रख लो कि रिलेटिव प्रोनाउन से पहले जो सबसे नजदीक नाउन या प्रोनाउन आता है उसके बाद में जो वर्ब है ना वो उसी को फॉलो करती है। रिलेटिव प्रोनाउन से पहले सबसे नजदीक जो भी नाउन या प्रोनाउन मिलेगा, तो रिलेटिव प्रोनाउन के बाद में जो भी आप ये पूरा के पूरा Adjective Clause जो है ना ये उस पर निर्भर करेगा। तो ये जो सबसे पहले जो नाउन या प्रोनाउन आया है उसी को तो एंटेसिडेंट कहा है हमने। एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों, ये चीज आप नोट कर लीजिएगा अपनी अपनी कॉपी में। स्क्रीनशॉट चाहिए तो मोबाइल में स्क्रीनशॉट भी लेके रख दीजिए आप। दोस्तों हु, हु इज या हुम, ध्यान से देखिएगा, हु, हुज या हुम, ये लिविंग बीइंग्स के लिए आता है। लिविंग जो लोग जिंदा हैं उनके लिए आता है। मैं इसको लिविंग बीइंग से ज्यादा कहता हूं दोस्तों पर्सन्स। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसको और क्लियरली कह दूं, पर्सन्स यानी इंसानों के लिए आता है। जो इंसान नहीं है लेकिन लिविंग बीइंग्स हैं उनके लिए नहीं आता है। इंसान नहीं है फिर भी लिविंग बीइंग्स हैं, एनिमल्स की बात कर लो, पेड़ पौधों की बात कर लो, इनके लिए आप हु या हुज या हुम नहीं लगाएंगे। विच या ऑफ विच का प्रयोग करेंगे non living things and animals. जैसे मैंने कहा अभी कुछ देर पहले कि आपके लिए एनिमल्स अगर वहां पे आ रहे हैं एंटेसिडेंट में तो आप नहीं लगाएंगे हु, हुम या हुज, आप लगा देंगे उनकी जगह पे हु, विच, ऑफ विच या विच। दैट का प्रयोग दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट है, मैं बता रहा हूं दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये बात ध्यान रखिएगा कि दैट का प्रयोग कहां आता है, हु और विच के स्थान पर आता है, यानी हु और विच की जगह पे आता है। अब कहां पे आएगा वो देखेगा। एंटेसिडेंट इज प्रीसीडेड बाय, पहली बात तो एंटेसिडेंट पुराना वाला, इससे पहले वाला, प्रीसीडेड बाय उससे भी पहले, यानी आप रिलेटिव प्रोनाउन लगाएंगे, हु लगाएंगे, विच लगाएंगे, उसकी जगह दैट लगाएंगे, तो दैट किसके लिए लगेगा, एंटेसिडेंट के लिए, यानी उससे पहले वाले शब्द के लिए। एंटेसिडेंट का मतलब याद रख लो, पहले वाला शब्द। एंटेसिडेंट इज प्रीसीडेड बाय, उससे भी पहले अगर मान लो सेम, ये नोट करना कॉपी के अंदर, all, only, nothing, little, few, superlative degree, interrogative pronoun, some, any, इनमें से कोई आया अगर, तो बहुत सिंपल भाषा में कहूं आपको, आपको क्या करना है दोस्तों, आपको इनके लिए दैट लगाना है, फिर हु या विच नहीं लगाना है। बहुत सिंपल भाषा में उसने समझा दिया, मिटा देते हैं इसे। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों एज कहां पे आया। एज द सेम और सच, नोट करिएगा, द सेम और such in place of who और विच। हु नहीं आएगा, विच नहीं आएगा। अगर द सेम आया है, सच आया है, तो उसके साथ आप क्या लगाएंगे, एज। अब टू अंडर द बॉक्स, अभी बॉक्स के नीचे हम देखेंगे टू में क्या लिखा हुआ है। वाई का प्रयोग कब करेंगे, जब हम रीजन बताएंगे। व्हेन का प्रयोग कब करेंगे, जब टाइम बताएंगे। वेयर का प्रयोग कब करेंगे, जब प्लेस बताएंगे। हाउ का प्रयोग कब करेंगे, जब मैनर, मैनर आएगा। आप खुद समझ सकते हैं ना, वाई यानी क्योंकि, व्हेन यानी जब, वेयर यानी जहां, हाउ यानी ऐसे। तो मैनर बताएंगे, रीजन बताएंगे, टाइम बताएंगे, तब हम इनका प्रयोग करेंगे। और मुझे लगता है ये बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होगा आपके लिए ये वाला पोर्शन। तो जब बस एज और दैट का डिफरेंस जो है ना वो क्लियर करना है मुझे। तो मैं लिए चलता हूं आपको अगली शीट पे, जो इस बॉक्स के नीचे दे रखा है वही मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। कंजंक्शन जो है ना दोस्तों, when, why, where, how used in adjective clause are relative adverbs. ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से। When, why, where, how जो हमने लास्ट में पढ़े थे, ये देखिए वापस, why, when, where, how, ये चार हैं। Again when, why, where, how, ये चार हैं। Adjective clause में यूज लिए जाने वाले, इन्हें हम रिलेटिव एडवर्ब्स कहते हैं। दे एक्सप्रेस देयर मीनिंग्स। अब उनके मीनिंग्स क्या हैं वो आपको एक्सप्लेन, तो उसने क्या किया, पहले तो बता दिया कहां लगाना है, कैसे लगाना है, एग्जाम्पल दे दिया। आई रिमेंबर द ईयर, तो ये जो ईयर है ना, अभी इतनी देर से मैं बार बार बोल रहा हूं एंटेसिडेंट, आप भी बोल रहे होंगे सर क्या ये एंटेसिडेंट एंटेसिडेंट। भाई आप इस रिलेटिव प्रोनाउन से पहले जो शब्द देख रहे हैं उसे एंटेसिडेंट कहते हैं, पहले वाला शब्द। तो ये कह रहा है I remember the year when she was married, जब उसकी शादी हुई थी मुझे वो ईयर याद है। यानी आप एंटेसिडेंट में समय की बात कर रहे हैं, विच ईयर, समय जहां पे आया दोस्तों यहां पे व्हेन आ गया। She explain the reason why, कारण जब बता रहे हैं तो why, which reason के लिए वाई आ गया।
Has he told you, has he structure याद होगा दोस्तों, इंटेरोगेटिव का स्ट्रक्चर है, हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले आई है। क्या उसने ऐसा बताया? द प्लेस, जगह जहां एक्सीडेंट हुआ था, where the accident took place. तो जहां भी प्लेस आएगा वहां वेयर आएगा। शी टोल्ड मी, उसने बताया, the manner how her sister, तो जहां मैनर आएगा हाउ आएगा। तो हमने क्या किया दोस्तों, यहां पे जो चीज बतानी थी कि भाई ये कहां कहां यूज होंगे, उसका एग्जाम्पल के साथ बता दिया। And I am very much sure ये बहुत ज्यादा टफ नहीं रहा होगा आपके समझने के लिए। अब एज और दैट को समझिएगा विद सेम, सेम के साथ हम एज और दैट कब लगाते हैं उसी को समझना है। That is used when the same is used with the noun, both in the case of qualification and resemblance. Qualification, अगर नाउन को क्वालिफाई कर रहे हो, रिजेम्बलेंस सेम जैसा लग रहा है, अगर उसके लिए द सेम का प्रयोग आता है हम दैट लगाएंगे। जैसे I shall buy the same perfume that my friend bought, resemblance है ना, जैसा मेरे मित्र ने खरीदा है वैसा ही मैं खरीदूंगा। Buy the same that my friend bought. She is the same girl, वही वाली लड़की है, दैट जिसने क्या पूछा था, क्वालिफाई किया था, asked me for books. The same के साथ हमें दैट लगाना है, अगर आपको याद हो हमने पहले देखा था। तो अगर क्वालिफिकेशन के लिए आएगा तब तो हम दैट ही लगाएंगे। रिजेम्बलेंस, रिजेम्बलेंस का मतलब क्या होता है? समान, समान दिखना, समानार्था। जब हमने सब समानता देखते हैं तब की बात कर रहे हैं, तो वहां पे हमने क्या लगाया दोस्तों, सेम के साथ दैट लगाया। अब बात करते हैं दोस्तों एज की। As is used when the same is used either without or a noun or when the verb is unexpressed in the case of resemblance. पहली बात तो देखिए, यहां क्वालिफिकेशन और रिजेम्बलेंस दोनों थे, यहां सिर्फ रिजेम्बलेंस होगा, पहली चीज। दूसरी चीज, ईदर विदाउट अ नाउन, या तो नाउन के साथ नहीं आएगा, और when the verb is unexpressed, verb ही नहीं है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट नोट करना है आपको, वर्ब इज अनएक्सप्रेस्ड। एग्जाम्पल बताता हूं कैसे, अब भी क्लियर हो जाएगा आपको बहुत अच्छे से। Just do the same as I do, do the same. आपने देखा होगा रिजेम्बलेंस के केस में यहां पे सेम परफ्यूम आया था, यहां रिजेम्बलेंस के केस में, अ, अ, डू के बाद कुछ भी नहीं आया, विदाउट द नाउन। याद आया आपको यहां क्या लिखा हुआ था? नाउन मिसिंग है, सेम परफ्यूम, यहां पे सेम के साथ कुछ भी नहीं है, ऐसे समझ लीजिए यहां पे।
सेम क्या, नाउन मिसिंग है तो हमने क्या लगाया, एज लगाया, तो विदाउट द नाउन वाला केस हो गया। वर्ब इज अनएक्सप्रेस्ड, ध्यान रखें, I like the same perfume as she, बस काम खत्म। वर्ब इज अनएक्सप्रेस्ड, वर्ब ही नहीं है बॉस। लेकिन अगर देखिएगा I shall buy the same perfume that my friend bought, my friend bought, bought आया ना, वर्ब आया, रिजेम्बलेंस में वर्ब आया तो हमने दैट लगाया, अगर वर्ब अनएक्सप्रेस करना है तो एज लगाया। अब मुझे लगता है आपको एज और दैट क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा रिलेटिव प्रोनाउन के बारे में समझा दिया, एंटीसीडेंट्स के बारे में बता दिया। अब तो क्या करना है बॉस, कुछ भी नहीं करना है। अगले वीडियो में इंतजार करिए हमारे इस एक्सरसाइज का, जो एक्सरसाइज बी है इस चैप्टर की। Thank you.